पाँच लाख रुपए वाली सर्जरी भी फेल हो गई। जब कच्चे प्याज में ये चीज़ मिलाकर बालों में लगाया, सब चौंक जाएँगे। जी हाँ दोस्तों, आज हम जानेंगे ओनियन का इस्तेमाल करके हम किस तरीके से बालों की ग्रोथ को मेंटेन कर सकते हैं। अगर आपने बालों में काफ़ी ज़्यादा केमिकल इस्तेमाल कर लिया या आपकी डीएचटी काफ़ी ज़्यादा हाई हो गई है, आपको हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम है, बाल टूट रहे, झड़ रहे या स्कैल्प के अंदर फंगल इन्फेक्शन हो गया है जिससे आप बालों की ग्रोथ से काफ़ी परेशान हो, तो आज मैं जो आपको ओनियन का नुस्खा बताऊंगा उसको अगर आप पूरा कर लेते हो तो आपकी हेयर ग्रोथ बढ़ेगी और आपको हेयर फॉल बिल्कुल भी नहीं होगा। तो आपको करना क्या है, इस वीडियो को एंड तक देखना है, एक सेकंड भी स्किप नहीं करना। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ओनियन का एक्सट्रीम हेयर ग्रोथ वाटर बनाने के लिए हमें सबसे पहले 30 ग्राम के करीब रेड वाली छोटी-छोटी ओनियन को ले लेना है। आप चाहो तो उसका छिलके का भी इस्तेमाल कर सकते हो। बिल्कुल अच्छे से बारीकी से ओनियन को पीस लेना है। पीसने के बाद उसको कॉटन के कपड़े पर रख के अच्छे से उसका एक्सट्रेट, उसका रस निकाल लेना है। ओनियन के रस के अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाई गई है जो हमारे स्कैल्प के इन्फेक्शन से लड़ती है और उसके साथ ही साथ इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट भी पाया गया है जो हमारे बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं या बालों की डेंटिसिटी कम हो गई है, बाल काफ़ी थिन हो रहे हैं, तो उन केसेस में भी ये ओनियन का रस बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो यहाँ पर आपको 30 ग्राम के करीब ओनियन का रस निकाल लेना है। अब हमें इसके अंदर दूसरी चीज़ मिलाना है, वो है क्लोव्स यानी कि लौंग। आपको 5 ग्राम के करीब क्लोव्स लेना है और उसको भी अच्छे से पीस करके उसका पाउडर बना लेना है। अब आपको उस पाउडर को ओनियन के रस के अंदर मिक्स कर देना है। क्लोव्स का पाउडर जो है हमारे स्कैल्प के इरिटेशन से लड़ेगा, डेंड्रफ से फाइट करेगा, जिससे आपकी स्कैल्प हेल्दी रहेगी। अब हमें इसके अंदर लास्ट चीज़ मिलाना वो है एक विटामिन ई की कैप्सूल। इसके अंदर भी एंटीऑक्सीडेंट पाया गया है, ये भी हमारी हेयर ग्रोथ को मेंटेन करता है। हेयर फॉल को कम करने के लिए और बालों की ग्रोथ के लिए विटामिन ई की एक कैप्सूल आपको ज़रूर ऐड करना है। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये एक्सट्रीम हेयर ग्रोथ टोनर या वाटर भी आप कह सकते हो ओनियन का, इसको यूज़ करना है। किस तरीके से इसको आप स्टोर करके नहीं रख सकते हो, जब जब आपको बनाना है तब तक फ्रेश यूज़ करना है। तो बात करेंगे इसको किस तरीके से यूज़ करना है। बेस्ट रिजल्ट के लिए आपको ओवरनाइट के लिए स्केल पर अच्छे से इस वाटर का एप्लीकेशन करना है। बिल्कुल अच्छे से स्टेप बाय स्टेप आपको स्केल पर मसाज करना है और बालों की लेंथ पर भी आप लगा कर रख सकते हो। और उसके बाद आप सुबह माइल्ड शैम्पू से, हर्बल शैम्पू से, सल्फेट फ्री शैम्पू से बालों को क्लीन कर सकते हो। याद रखना आपको शैम्पू अच्छे वाले यूज़ करना है अगर आपको हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम है या आपकी डीएचटी काफ़ी ज़्यादा हाई हो गई है। तो इस तरीके से आप बालों की केयर कर सकते हो। आप इस टोनर को, इस वाटर को आप वीक में कम से कम 2 से 3 बार ज़रूर लगाना है बेस्ट रिजल्ट के लिए।